बाल गिरने के तीन sabse bade karan, उनमें से सबसे पहला कारण होता है आपके बालों की जड़ों में ब्लड सप्लाई का या ब्लड सर्कुलेशन का कम हो जाना। उसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं, जैसे एक्सरसाइज ना करना और बहुत ज़्यादा केमिकल वाले प्रोडक्ट्स का यूज़ करना। अगर आप रेगुलर एक्सरसाइज नहीं करते हैं या आप अपने सर को जेंटल मसाज नहीं करते हैं या वहाँ पे कुछ नेचुरल ऑयल्स नहीं देते हैं अपने बालों की जड़ों में, तो फिर बालों को न्यूट्रिशन नहीं मिलता है और बाल गिरना शुरू हो जाते हैं। उसके साथ साथ आप रूटीन में बहुत सारे शैम्पू हैं, बहुत सारे हेयर ऑयल्स हैं, बहुत सारे जेल हैं जो अपने बालों में इस्तेमाल करते हैं, जिनके अंदर बहुत ख़तरनाक केमिकल्स भी होते हैं। तो अगर आप लगातार और बहुत ज़्यादा इस तरह के केमिकल्स का यूज़ करते हैं तब भी आपके बाल गिरते हैं। तो इसको ठीक करने के लिए क्या करें, एक तो आपको रेगुलर एक्सरसाइज करना चाहिए। रेगुलर एक्सरसाइज करने से क्या होता है कि जो ब्लड का फ्लो है वो बालों की तरफ बढ़ता है, उससे जो न्यूट्री जो न्यूट्रिशंस हैं, जो बालों की ज़रूरत है, वो बालों की जड़ों तक जाता है और बाल गिरना कम हो जाते हैं। आप जेंटल मसाज भी कर सकते हैं, कुछ नेचुरल ऑयल्स को यूज़ करें जेंटल मसाज करने के लिए। जैसे इस video में आपको ऊपर दिख जाएगा, यहाँ पे मैंने डिटेल बताया कि वो कौन-कौन से ऑयल्स हैं जिनसे आप अपने बालों को गिरने से बचा सकते हैं। अगर रेगुलर यूज़ करते हैं तो कम से कम हफ्ते में दो बार इन नेचुरल ऑयल से अपने बालों की मसाज करें। प्रेफरेबली कि आपको बेड टाइम पे इस मसाज को करें, सो that सुबह उठ के आप अपने बालों को वॉश कर लें या किसी नेचुरल या हल्के शैम्पू से अपने बालों को धो लें। दूसरा बड़ा कारण होता है हार्मोनल इम्बैलेंस, और उसके अलावा जैसे मर्दों में खासतौर से डाईहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन एक हार्मोन होता है जिसको डीएचटी के नाम से भी जानते हैं। अगर इसका लेवल बढ़ जाता है तब भी मेल पैटर्न baldness है वो हो जाती है। अक्सर आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग जो जिम करते हैं या बॉडी बिल्डिंग का काम करते हैं वो टेस्टोस्टेरोन के इंजेक्शंस लेते हैं। तो ऐसे लोगों में ये डीएचटी का लेवल बढ़ जाता है और जिसकी वजह से उनके जो सर के बाल हैं वो थिन होते हैं और वो बाल गिरने लगते हैं। उसके अलावा दूसरी हार्मोनल इम्बैलेंसेस डिजीजेस हो सकती हैं। औरतों में पीसीओएस हो सकता है, इसमें एक्चुअल में बाकी बॉडी पार्ट पे तो बाल मोटे हो जाते हैं, लेकिन जो स्काल्प के बाल हैं वो औरतों में पतले हो जाते हैं और ये बाल गिरना शुरू होने का कारण बनता है। हाइपोथायरॉयडिज्म में भी बाल गिरते हैं, ये भी एक हार्मोनल इम्बैलेंस वाली डिजीज़ है। तो इसको ठीक कैसे करें? आप अपने भोजन में ऐसी चीज़ों को बढ़ा दें जो डीएचटी के लेवल को आपके खून में कम करते हैं। बड़े सिंपल, आपके किचन में या सब्जियां बहुत सारी होती हैं, आप मशरूम का इस्तेमाल करें, आलमंड्स खाएं, पीनट्स खाएं, हरी सब्जियों का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें। हींग का बड़ा रोल है इसके अंदर डीएचटी को कम करने में, और बनाना, टमाटो, पोटैटो ये भी हेल्प करते हैं डीएचटी के लेवल्स को कम करने में। उसके अलावा अगर आपको हार्मोनल इम्बैलेंस की डिजीज़ है तो हार्मोन्स को बैलेंस बना के रखें। थायराइड जैसी बीमारी का या जो दूसरी डेफिशिएंसीज होती हैं उन बीमारियों को आप कंट्रोल करें, उन डेफिशिएंसीज को कम करें तो आपके बाल गिरना कम हो जाएंगे। तीसरा सबसे बड़ा कारण है पुअर न्यूट्रिशन, कि आप खाना ही ऐसा खाते हैं जिससे आपके शरीर को तो न्यूट्रिशन मिलता ही नहीं है, साथ साथ आपके बालों को भी नहीं मिलता है और बाल गिरने लगते हैं। तो आपके खाने में अगर प्रोटीन की कमी है, क्योंकि जो हेयर रूट है वो प्रोटीन से बना होता है, तो अगर प्रोटीन आपके खाने में कम होगा तो आपके बाल गिरेंगे। जिंक, आयरन, कैल्शियम और विटामिन सी अगर कम है आपके खाने में तब भी आपके बाल गिरेंगे। तो आप ऐसे भोजन करें जिनके अंदर इनकी मात्रा अच्छी खासी पाई जाती हो। हरी सब्जियां हैं, सी फूड का आप ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें और दालें आप खाएं, नॉनवेज में आप खा सकते हैं ऐसी चीज़ें जिनसे आपको प्रोटीन मिलता हो अच्छा। और उसके अलावा आप नट्स का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें, जैसे हमने ऊपर बात की, almonds, cashew nuts, peanuts, walnut, आप इनका इस्तेमाल ज़्यादा करें। इनके अंदर जो फैट होता है वो अच्छा फैट होता है और ये इसके अंदर फैट सोल्यूबल विटामिन जो है वो घुल के आपके बालों को मजबूती देते हैं। तो आप अपने भोजन में ड्राई फ्रूट्स का भी इस्तेमाल करें, वो आपको फ़ायदा देंगे। और जहाँ पे डिफिशिएंसीज आप उन डिफिशिएंसीज को कम कर लें। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। अगर वाकई वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो उसको वाइडली शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें अगर आप पहली बार चैनल पे आए हैं, और बेल आइकन का बटन भी ना भूलें दबाना, सो that आपको समय पे सारे नोटिफिकेशंस इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के मिलते रहें। Thank you, धन्यवाद।